उन सब बातों को हम दोहराएंगे नहीं। हम चाहते हैं कि यदि वो बीमार हैं तो थोड़ा इलाज कराएं, क्योंकि इलाज कराने से व्यक्ति ठीक होता है। और माता पिता से जब आदमी शादी करके बच्चे आते हैं तो आशीर्वाद लेते हैं, और यदि इस तरह के माता पिता हों और वो इस तरह की बात कहें तो मेरे ख्याल से बहुत शर्म की बात है। तो हम इसी बात के लिए कह रहे हैं कि उनको दिखाइए और दिखाने की ज़रूरत है उनको, बिल्कुल डॉक्टर को दिखाना ज़रूरत है।
डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है। नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप livecities देख रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व सांसद Meena Singh जी, आरा से जीत के आई थी, महिला है। मैंने क्यों कहा महिला है? देखिए, हम जब इस वीडियो की शुरुआत कर रहे हैं, चर्चा होगी Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की। नीतीश कुमार ने कल बिहार विधानसभा और बिहार विधान परिषद में जनसंख्या नियंत्रण को लेकर जो कुछ भी कहा, वो वीडियोज़ आपने देखे होंगे, हमारे livecities पे भी देखे होंगे, और नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा उन्होंने कितना ज्ञान दिया है निजी जीवन को लेकर। हमारे साथ Meena Singh जी हैं, उम्र में आप मुझसे काफ़ी बड़ी हैं, मेरी आंटी समान हैं, आप जनप्रतिनिधि भी हैं, आरा में एक अलग आपकी छवि है, पहचान है। आपने भी उम्मीद है वो वीडियो देखा होगा कहीं ना कहीं से, और उस वीडियो पर हम चर्चा नहीं करेंगे, मैं उन शब्दों को दोहरा भी नहीं सकता, मेरी इतनी हिम्मत नहीं हो रही है। क्या कैसे देखती हैं नीतीश कुमार का ये बयान जनसंख्या नियंत्रण को लेकर?
पहले तो आपको बहुत बहुत आशीर्वाद देते हैं।
जी।
आ, हम तो सोच भी नहीं सकते थे कि मुख्यमंत्री जी आ, हमारे मुख्यमंत्री जी इस तरह की बात बोलेंगे। अब कभी हम सोचे भी नहीं थे, क्योंकि इन सब विषयों पे चर्चा करना आ, पिता के तुल्य जो सबके सर्वे पिता हैं, वो उनका इस तरह बोलना हमको ठीक नहीं लगा और उन सब बातों को हम दोहराएंगे नहीं। हम चाहते हैं कि यदि वो बीमार हैं तो थोड़ा इलाज कराएं, क्योंकि इलाज कराने से व्यक्ति ठीक होता है।
मतलब आपको लगता है कि इन शब्दों को जब वो पब्लिक डोमेन में रख रहे थे तो इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि वो बीमार हैं?
और जी जी, क्योंकि जब आदमी दिमाग सही रूप से काम करेगा तो आदमी उन विषयों पे कभी नहीं चर्चा करेगा जिन पे कभी चर्चा करने की ज़रूरत ही नहीं है। और माता पिता से जब आदमी शादी करके बच्चे आते हैं तो आशीर्वाद लेते हैं, तो बच्चों को आशीर्वाद व्यक्ति अच्छा देता है। और यदि इस तरह के माता पिता हों और वो इस तरह की बात कहें तो मेरे ख्याल से बहुत शर्म की बात है।
आपको लगता है नीतीश कुमार Bihar की आधी आबादी की बात करते हैं, महिलाओं की बात करते हैं, आप भी महिला हैं, नारी सशक्तिकरण की बात करते हैं, ये सब बातें जब पब्लिक डोमेन में आई, क्या उन्हें इस बात का एहसास नहीं था कि ये मतलब खुलकर प्लेटफॉर्म पर जा रहा है?
नहीं नहीं, उनको एहसास तो होगा, और यदि एहसास नहीं है तो हम इसी बात के लिए कह रहे हैं कि उनको दिखाइए और दिखाने की ज़रूरत है उनको, बिल्कुल डॉक्टर को दिखाना ज़रूरत है, क्योंकि हम लोग सचमुच सिक्सटी परसेंट महिलाएं हैं, और जो महिलाएं, और हम तो कहते हैं कि सारे पुरुष भी सुन कर के शर्मसार हो रहे होंगे कि ये कैसी बात वो कर रहे हैं, वो जो आ, हम लोग के समझ से परे है।
डॉक्टर को दिखाना ज़रूरी है। मतलब आपको लगता है कल आधी आबादी जो महिलाओं की है उसका एक अपमान ही हुआ है या चरित्र दोहन हुआ है?
बिल्कुल बिल्कुल, और महिलाएं उनसे रुष्ट होंगी और उनसे दुखी होंगी कि ऐसी बात उन्हें कभी करनी नहीं चाहिए थी।
एक मेरा अंतिम सवाल है Meena Singh जी, क्योंकि आप नीतीश कुमार की पार्टी में रही हैं, लंबे समय तक उनके साथ रही हैं, आपको लगता है कि पहले वाले वो नीतीश कुमार अब नहीं हैं?
जी। वही तो हमको पार्टी छोड़ने का मेन कारण यही था कि हम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को भगवान समझते थे। जब भी हम कभी पूजा करते थे तो उनकी हमेशा हम सोचते थे कि वो मुख्यमंत्री, बिल्कुल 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 कहीं दो राय नहीं है।
मतलब वो आपके साथ रहे हैं एक समय तक, इसमें इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
और हम कभी मुख्यमंत्री जी हमको पूरे समाज की औरतों को कभी इस तरह के शब्दों से संबोधित नहीं किए और न बोले। हमको तो आश्चर्य हो रहा था कल कि मुख्यमंत्री जी आखिर ऐसी बात कैसे बोल सकते हैं। ऐसा लगता है कि उनका थोड़ा इलाज कराने की ज़रूरत है। यदि व्यक्ति का दिमाग काम न करे तो थोड़ी डॉक्टर के इलाज की ज़रूरत है।
देखिए, तो नीतीश कुमार के जो दिमाग पर सवाल खड़े हो रहे हैं, नीतीश कुमार ने क्यों ऐसा कहा, किस लिए कहा, ये बातें तो अलग हैं। नीतीश कुमार को सख्त सख्त जल्द, बहुत जल्द इलाज की, बेहतर इलाज की ज़रूरत है। Meena Singh जी हमारे साथ थी, BJP के नेता हैं, पूर्व सांसद हैं, नीतीश कुमार की पार्टी में भी रही हैं। लेकिन महिलाओं की जब बात होती है, आधी आबादी की बात होती है, तो आधी आबादी शर्मसार तो है, ये बात भी सच है। एक महिला से बढ़कर ये बात कौन बता सकता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।